अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to my channel technical Sayid. मैं सईद शेख एक न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, जैसा कि पिछले वीडियो में हमने बताया था कि आप अपने stc pay application से जियो के एक महीने वाले इंटरनेट पैकेज को कैसे recharge करेंगे, वो वीडियो ऊपर आई बटन में या इस वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएगा। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आप अपने stc pay application से एयरटेल के चौरासी दिन यानी तीन महीने वाले इंटरनेट पैकेज को कैसे recharge कर पाएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे प्रेस कर दें, ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको सबसे पहले। तो सबसे पहले दोस्तों, हमें अपने stc pay application को पासकोड डालकर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में कुछ इस तरीके से इस एप्लीकेशन का पेज आपके सामने शो हो जाएगा। अब आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है। यहाँ पर आपको एक नया फीचर देखने को मिलेगा रीच आउट मार्केट का। अगर ये फीचर आपके एप्लीकेशन में नहीं है तो आप प्ले स्टोर में जाके अपने एप्लीकेशन को अपडेट करेंगे, ये फीचर आपके एप्लीकेशन में ऐड हो जाएगा। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर जिस नंबर के इंटरनेट पैकेज को आपको recharge करना है उस नंबर के साथ में आपको नाइन वन लगाकर यहाँ पर इंटर कर देना है। नंबर इंटर करने के बाद में दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं सर्च फॉर अवेलेबल प्रोडक्ट्स लिखा हुआ है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब आपको आपके एप्लीकेशन में कुछ एयरटेल के recharge पैकेज दिखने लगेंगे। अब हमें थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है और आपको जिस भी पैकेज को recharge करना है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसा कि दोस्तों, हमें अभी recharge करना है चौरासी दिन वैलिडिटी वाला इंटरनेट पैकेज। ये पैकेज इंडियन रुपीज़ के हिसाब से पाँच सौ अट्ठानवे रुपये का है। अगर आप इस पैकेज को recharge करते हैं तो आपको मिलेगा डेढ़ G B per day internet चौरासी दिनों की वैलिडिटी के साथ, प्लस आपको मिलेंगे unlimited local call any network पर, यानी आप आइडिया, वोडाफोन, बीएसएनएल या जियो पर आप किसी भी नंबर पर लोकल कॉल कर सकते हैं चौरासी दिनों के लिए। अगर आप इस पैकेज को stc pay application से recharge करते हैं तो आपको पे करने होंगे बयालीस रियाल। और दोस्तों, इस पैकेज को अभी recharge करने पर एसटीसी की तरफ से आपको मिलेगा दस परसेंट का कैशबैक। तो दोस्तों, इस पैकेज को recharge करने के लिए हमें थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर देना है। अब यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा पे विद stc pay। अब हमें इस पे क्लिक कर देना है और हमारे सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अब हमें यहाँ पर नीचे पे पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम पे पे क्लिक करेंगे हमारे सामने एक कार्ड आ जाएगा। इस कार्ड पे हमें एक बार और क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे हमारे सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, you have paid बयालीस एस आर। अब हमें यहाँ पर डन पे क्लिक कर देना है।
डन पे क्लिक करने के बाद में एक नया ऑप्शन हमारे सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपके पैकेज की पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी। आपको अपने पैकेज की पूरी डिटेल चेक करने के बाद में कंटिन्यू शॉपिंग पे क्लिक कर देना है और अब आपको यहाँ पर माय ऑर्डर पे क्लिक कर देना है और माय ऑर्डर पे क्लिक करके आपको चेक कर लेना है कि आपका recharge सक्सेसफुल हुआ या नहीं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा recharge सक्सेसफुल हो गया है। तो दोस्तों अब हमें चेक कर लेना है कि एसटीसी की तरफ से हमारे recharge करने पर दस परसेंट का कैशबैक मिला या नहीं। उसके लिए हमें बैक जाकर होम बटन पर क्लिक करके थोड़ा सा स्क्रॉल अप कर देना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे बयालीस रियाल के recharge करने पर हमें चार रियाल बीस हलाले का कैशबैक मिल चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको सबसे पहले।